Morning to all of you. Today in this session, first of all we have discussion about diversity in living organism. आज का जो हमारा लेसन है वो लेसन, आज का जो हमारा लेसन है वो 9th standard का साइंस का सेवन चैप्टर है। ये हमारा बायोलॉजिकल पोर्शन है। इसमें हम diversity in living organism में हम प्लांट्स और एनिमल्स के उसमें जो मतलब उसमें जो एक्सटर्नल फीचर्स है उनके जो रीजन्स पे पाए जाते हैं उसमें जो भिन्नताएँ हैं उसके बारे में आज हम इस सेशन में देखेंगे। तो चलिए समय ना ख़राब करते हुए टॉपिक पर आते हैं। तो ये जो हमारा चैप्टर है diversity in living organism, क्या है? Diversity in living organism, ये हमारा मेन लेसन है। आज के, आज इसी हेडलाइन पे, आज इसी लेसन पे हम डिस्कशन करेंगे बहुत अच्छे, बहुत ही सिक्वेंशियल मैनर में। तो आप फुली कंसंट्रेट रहें, आप लोग फुली कंसंट्रेट रहने की ज़रूरत है और समय ना ख़राब करें। चलिए देखते हैं। कह रहा है कि all living organisms are groups on the basis of their similarities. कह रहा है कि जितने भी मतलब ऑर्गेनिज्म्स हैं, इस पॉइंट पे क्या कह रहा है? कह रहा है कि जितने भी ऑर्गेनिज्म्स हैं, जितने भी जीवधारी इस ग्रुप में रखे गए हैं वो किस आधार पर रखे गए हैं? उनकी सिमिलरिटीज और इंक्रीजिंग कॉम्प्लेक्सिटीज के आधार पे। सिमिलरिटीज में समानताएँ हो गया और कॉम्प्लेक्सिटी मतलब इसमें जटिलता, उसमें क्या टिश्यू लेवल वो सेलुलर लेवल के तो नहीं है कि टिश्यू लेवल के हैं कि ऑर्गन लेवल के हैं कि ऑर्गन सिस्टम लेवल की हैं। इस such type of such type of terms are uh, termed as increasing complexities, are uh, termed as complexities. So on the other hand organisms, चलिए समझ लेते हैं ऑर्गेनिज्म क्या होता है। तो ऑर्गेनिज्म के अ, समझने के लिए पहले हमें जानना होगा कि ऑर्गेनिज्म क्या होते हैं। चलिए ऑर्गेनिज्म को देख लेते हैं क्या होता है, समय ना खराब करते हुए। तो पहले सेल्स होती है, क्या होती है? सेल्स। सेल्स से फिर क्या बनती है? टिश्यूज बनती है। क्या बनती है? टिश्यूज बनती है। फिर टिश्यूज हमारी और डेवलप होकर के फिर ऑर्गन का फॉर्मेशन करती है। इसकी फॉर्मेशन करती है ऑर्गन की, ऑर्गन की फॉर्मेशन करती है। और ये ऑर्गन हमारा ऑर्गन सिस्टम बनाता है। क्या बनाता है? Organ system, organ system. यहाँ तक तो आप लोग को समझ में आ ही गया हो। फिर आगे हम बढ़ते हैं। दी ऑर्गन सिस्टम, कई सारे ऑर्गन सिस्टम मिल करके, जैसे कि हमारे ऑर्गन सिस्टम क्या हो गया, जैसे कि हमारा सर्कुलेटरी सिस्टम हो गया, डाइजेस्टिव सिस्टम हो गया, एक्सक्रीटरी सिस्टम हो गया, रेस्पिरेटरी सिस्टम हो गया। तो ये सारे सिस्टम मिल करके एक ऑर्गेनिज्म का क्या करते हैं? फॉर्मेशन करते हैं। किसका फॉर्मेशन करते हैं? ऑर्गेनिज्म का। किसका फॉर्मेशन करते हैं? ऑर्गेनिज्म का। यहाँ पे मैंने लिखा नहीं, यहाँ पे मतलब दिया हुआ था तो इसको मैंने हेडलाइन कर दिया है। किसका फॉर्मेशन करते हैं? ऑर्गेनिज्म का।
ऑर्गेनिज्म। यहाँ तक समझ में आ गया। चलिए सेल्स क्या होते हैं? Group of cells, no sorry, cells क्या होते हैं? Cell is a structural and functional unit of life. Cell हमारा, अ, जी, अ, cells is a structural and functional unit of life. Cells कोशिका हमारी जीवन की एक मूल इकाई है। कोशिका हमारी जीवन की संरचनात्मक और क्रियात्मक इकाई है। कोशिका हमारी क्या है? जीवन की हमारी संरचनात्मक और क्रियात्मक इकाई होती है। अब ये संरचनात्मक और क्रियात्मक इकाएँ सेल डिवीजन होती हैं। यही सेल्स आप, आपस में परफॉर्म करती है सेल डिवीजन, और इस सेल डिवीजन के ही एक, सेल डिवीजन के ही मैनर में टिश्यूज का फॉर्मेशन होता है। तो अब टिश्यूज ये बन गया। चलिए इसका भी डिफिनीशन देख लेते हैं। Group of cells is known as tissues, means कोशिकों का समूह को ही हम टिश्यूज कहते हैं, ऊतक कहते हैं। चलिए जान लेते हैं इसका हिंदी। अगर आप नहीं जानते हैं सेल्स की, अ, हिंदी क्या होती है, तो सेल्स मीन्स होती है कोशिका। सेल्स मीन्स क्या होती है? कोशिका। और फिर जब हम आगे बढ़ते हैं तो टिश्यूज आ गया, तो टिश्यूज मीन्स होता है ऊतकों। टिश्यूज मीन्स क्या हो जाएगा? ऊतकों। हिंदी में इसको क्या कहेंगे? ऊतकों कहेंगे। अब ये ऊतकों, ये जो हमारा टिश्यूज है, ग्रुप ऑफ सेल्स, अ, है, ये और परफॉर्म करती है और ऑर्गेन का फॉर्मेशन कर लेती है। किसका फॉर्मेशन कर लेती है? ये ऑर्गेन का फॉर्मेशन कर लेती है। अब ये ऑर्गेन, ऑर्गेन और परफॉर्म होती है और फिर ये ऑर्गेन सिस्टम का क्या कर लेती है? अ, फॉर्मेशन कर लेती है। अब ये ऑर्गेन सिस्टम में हमारे बहुत सारे ऑर्गेन सिस्टम आ गए, जैसे कि बहुत सारे हमारे ऑर्गेन सिस्टम आ गए हैं। चलिए देख लेते हैं अच्छे से, और भी इसको भी देख लेते हैं। अब ये ऑर्गेन सिस्टम हमारे, ऑर्गेन सिस्टम हमारे जैसे कि हो गया डाइजेस्टिव सिस्टम, क्या हो गया? डाइजेस्टिव सिस्टम, डाइजेस्टिव सिस्टम हो गए। और दूसरा हमारा हो जाएगा रेस्पिरेटरी सिस्टम, थर्ड हमारा हो जाएगा एक्सक्रीटरी सिस्टम, फोर्थ हमारा हो जाएगा, फोर्थ हमारा हो जाएगा सर्कुलेटरी सिस्टम, फोर्थ हमारा क्या हो जाएगा? सर्कुलेटरी सिस्टम। ये सब सिस्टम हमारे मेन इंपॉर्टेंस हैं। किसी भी अगर हम ऑर्गेनिज्म की बात करेंगे तो ये पांचों सिस्टम का होना मोस्ट कंपलसरी है for higher organism. Higher organism की बात करेंगे अगर ये जो हमारे कॉर्डेट मेंबर होते हैं, मीन्स जिसमें वर्टिब्रल कॉलम वेल डेवलप्ड होती है वो हायर ऑर्गेनिज्म भी होते हैं। वही हायर ऑर्गेनिज्म में ये फाइव सिस्टम का होना मोस्ट कंपलसरी है, तभी उसकी बॉडी डिजाइन वेल स्पेशलाइज्ड होगी। मीन्स ये सब जब सिस्टम हम उस ऑर्गेनिज्म, उस पार्टिकुलर ऑर्गेनिज्म में मतलब प्रेजेंस होगी तो वो ऑर्गेनिज्म बहुत बेटर परफॉर्म करेगी और अपनी एग्जिस्टेंस को प्रॉपर मैनर में मेंटेन रखेगी और अपनी कॉन्टिन्यूटी रेस को भी मेंटेन रखेगी। तो ये फाइव ऑर्गन सिस्टम होना ऑर्गेनिज्म का मोस्ट कंपलसरी। वो फाइव ऑर्गेनिज्म सिस्टम क्या है एक बार फिर समराइज कर देते हैं। फर्स्ट हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम हो जाएगा, सेकंड हमारा रेस्पिरेटरी सिस्टम हो जाएगा, सर्कुलेटरी सिस्टम हो जाएगा एंड एक्सक्रीटरी सिस्टम हो जाएगा। डाइजेस्टिव सिस्टम इस हो जाएगा पाचन तंत्र, जिसमें माउथ से लेकर के एनस तक परफॉर्म होती है, उसको हम डाइजेस्टिव सिस्टम कहते हैं। रेस्पिरेटरी सिस्टम होती है जो गैसेज एक्सचेंज कराती है, मीन्स ऑक्सीजन को इनहेल करती है और कार्बन डाइऑक्साइड को एक्सहेल करती है। फिर आगे जब हम बढ़ते हैं तो हमें क्या मिलती है, एक्सक्रीटरी सिस्टम। एक्सक्रीटरी सिस्टम में नाइट्रोजनस वेस्ट प्रोडक्ट को हमारी जो किडनी होती है वो किडनी क्या करती है, the elimination of nitrogenous waste product. और फिर उसके बाद सर्कुलेटरी सिस्टम होती है, इसमें ब्लड वेसल्स होती है, आर्टरी, वेन और कैपिलरीज। इसमें ब्लड का क्या होती है, ब्लड ब्लड का सर्कुलेशन होती है। अगर ये ब्लड जो भी जो भी सब्सटेंस हम डाइजेस्टिव सिस्टम में परफॉर्म करते हैं, मीन्स लेते हैं, multivitamins and minerals, carbohydrate, fat, lipids and cholesterol, ये सारे के सारे चीज़ ब्लड स्ट्रीम में epithelial cells of intestinal, epithelial cells of small intestine, they poured into the blood stream, blood stream. Then the circulation of blood from whole of the body, then the nutrients uh, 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 were assimilated to whole of the body. कहने का सेंस ये है जो डाइजेस्टिव सिस्टम हम परफॉर्म करते हैं, means ingestion, digestion, absorption, assimilation and egestion, ये जो फाइव स्टेप होती है हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम में, ये मोस्ट इंपॉर्टेंस होती है ऑर्गेनिज्म के लिए, हायर ऑर्गेनिज्म के लिए। और ये हायर ऑर्गेनिज्म के लिए इसलिए इंपॉर्टेंस होती है क्योंकि जब डाइजेस्टिव हो, डाइजेशन होता है तो एब्जॉर्प्शन भी होता है उसका, और एब्जॉर्प्शन जब होगा तो एसिमिलेशन होगा। एसिमिलेशन होना मोस्ट कंपलसरी है बिकॉज जिस ऑर्गन सिस्टम को, जिस ही भी हमारे पर्टिकुलर बॉडी को, पार्ट्स को न्यूट्रिएंट्स की नीड होती है, उसको प्रॉपर मैनर में उसको मिलती रहती है। तो ये हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम है। अगर हम डाइजेस्टिव सिस्टम की डिफिनीशन को देखना चाहेंगे तो डाइजेस्टिव डाइजेस्टिव सिस्टम की डिफिनीशन होती है the The tract from mouth uh, to terminate from anus is known as alimentary canal. Means the canal from mouth to the anus is known as alimentary canal. Alimentary canal, उसी एलिमेंट्री कैनाल को ही हम डाइजेस्टिव सिस्टम ही कहते हैं। माउथ से लेकर के जो हमारी ओपनिंग या केविटी होती है और एनस के जाकर टर्मिनेट होती है, उसी को हम डाइजेस्टिव सिस्टम कहते हैं।
और ये डाइजेस्टिव सिस्टम में बहुत सारे ऑर्गेन ऑर्गेन इन्वॉल्व होते हैं डाइजेस्टिव सिस्टम को कंप्लीट कराने के लिए, डाइजेस्टिव सिस्टम को इन्हांस कराने के लिए। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं, समय न खराब करते हुए। ये तो रहा हमारे इंट्रोडक्शन, अब आगे बढ़ते हैं। तो जैसा कि अभी हमने मतलब डिस्कशन कर डिस्कशन कर रहे थे इसके बारे में कि मतलब ऑर्गेनिज्म का कैसे परफॉर्म होती है, यहाँ तक हमने ऑर्गेनिज्म के बारे में देख लिया है। अब आगे जैसे हम बढ़ते हैं तो अब diversity in living organism, अब हमें समय ना खराब करते हुए हमें ये पता करना है कि diversity in living organism क्या कहना चाहता है, क्या होता है, आखिर इसके बारे में हमें क्यों पढ़ना है। तो इसके बारे में इसलिए हमें पढ़ना है क्योंकि ये डाइवर्सिटी जो भी ये अल्माइटी गॉड है, इस the creation of the universe, इस ब्रह्मांड को रचा है, उसमें अलग-अलग प्रजातियों का, अलग-अलग स्पीसीज का इस पे उनका क्रिएशन है, वो अलग-अलग, अलग-अलग रीजन पे वो क्या होते हैं, हैबिटाट है उनका। तो चलिए देखते हैं। कह रहा है कि all living organisms, all living organisms grouped, grouped on the basis of their similarities and complexities, increasing complexities, different complexities, यही हमें देखना है। कह रहा है कि जितने भी ऑर्गेनिज्म्स हैं वो किस आधार पे, मतलब किस आधार पे उनको ग्रुप्ड में रखा गया है, उनकी समानता के अकॉर्डिंग। सिमिलरिटीज मीन्स क्या होता है, समानता, समानता और उनकी इंक्रीजिंग कॉम्प्लेक्सिटीज। कॉम्प्लेक्सिटीज जैसे कि हमने बताया कि कॉम्प्लेक्सिटीज क्या होती है, या तो सेलुलर लेवल का होगा या टिश्यू लेवल का हो सकता है या ऑर्गन लेवल का हो सकता है या ऑर्गन सिस्टम लेवल का हो सकता है। फिर यही इनटू डिफरेंट कॉम्प्लेक्सिटीज और अलग-अलग कॉम्प्लेक्सिटीज होती है इनके, वो अभी हम नीचे डिस्कस करेंगे। तो चलिए अब ऑर्गेनिज्म को देखते हैं क्या होता है ऑर्गेनिज्म। तो जैसा कि ऑर्गेनिज्म की अगर हम बात करते हैं, इसकी ऑर्गेनिज्म, तो ये ऑर्गेनिज्म, ऑर्गेनिज्म में भी categorize into two forms, that is prokaryote and eukaryote. जो हमारे जीवधारी हैं उनको दो भागों में बांटा गया है, पहला प्रोकैरियोट और यूकैरियोट। तो अभी हम ना आगे बढ़ते हुए इसको पहले हम देख लेते हैं, पॉइंट टू पॉइंट हमें देखना है। अगर हम पॉइंट टू पॉइंट नहीं देखेंगे तो हमारा सारा सिनेरियो अन अल्टरनेट हो जाएगा, मीन्स वेल एक्सप्लेनेशन फॉर्म में नहीं चल पाएगा। तो हम पॉइंट टू पॉइंट देखते हुए चलेंगे। तो पहले हम प्रोकैरियोट समझ लेते हैं, प्रोकैरियोट होता क्या है। प्रो मीन्स होता ये ग्रीक वर्ड से लिया गया है, ग्रीक Greek pro, pro for होता है प्रिमिटिव, प्रो फॉर क्या होता है? Primitive. Whereas karyote for nucleus, karyote for nucleus, karyote for nucleus means primitive nucleus. अगर हम प्रोकैरियोट्स को कहेंगे तो prokaryotes are derived from two Greek words, pro for primitive and karyote for nucleus. Okay, are you understand? चलिए नहीं समझ में आया तो फिर से देख लेते हैं। मीन्स प्रिमिटिव न्यूक्लियस, ये जो हमारे प्रोकैरियोट्स होते हैं इसमें न्यूक्लियर मेम्ब्रेन एब्सेंट होती है, या तो कह सकते हैं कि अनडेवलप्ड होती है। क्या होती है? वेल डेवलप्ड नहीं होती, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन वेल डेवलप्ड नहीं होती। इसका जो न्यूक्लियस होता है वो साइटोप्लाज्म में इधर उधर रैंडम रैंडम करता रहता है। तो चलिए आगे देखते हैं। तो ये जो प्रोकैरियोट्स होता है, प्रोकैरियोट्स मीन्स होता है प्रिमिटिव न्यूक्लियस, फर्स्ट न्यूक्लियस आप कह सकते हैं। क्या कह सकते हैं? फर्स्ट न्यूक्लियस। या आप कह सकते हैं the nuclear membrane are not well developed, nuclear membrane इसमें वेल डेवलप्ड नहीं होती है। चलिए और अच्छे से देखते हैं। तो प्रोकैरियोट्स को देखते हैं तो प्रोकैरियोट्स, अ, जो होते हैं हमारे ज़्यादातर यूनिसेलुलर होते हैं। क्या होते हैं ये? यूनिसेलुलर होते हैं। प्रोकैरियोट्स हमारे क्या होते हैं? यूनिसेलुलर होते हैं। प्रोकैरियोट्स हमारे यूनिसेलुलर होते हैं, मीन सिंगल सेल्ड के होते हैं। क्या होते हैं? सिंगल सेल्ड के होते हैं। ओके, इसमें देख लीजिए आप, ये जो हमारे प्रोकैरियोट्स होते हैं ये यूनिसेलुलर होते हैं, मीन्स एक कोशिकीय के होते हैं। Uni for single and cellular for cell हो जाएगा, सिंगल सेल्ड। फिर आगे बढ़ते हैं तो ये जो यूनिसेलुलर होते हैं वो ज़्यादातर क्या होते हैं? मोनेरा होते हैं। मोनेरा वो क्या होंगे हमारे? मोनेरा होंगे। क्या होंगे? मोनेरा। क्या होंगे? मोनेरा। मोनेरा में हमारे बैक्टीरिया आते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। जो दूसरा हमारा मतलब टर्म था, जो दूसरा हमारा फैक्ट, जो दूसरा हमारा पॉइंट था वो हमारा यूकैरियोट है। अब यूकैरियोट को भी ग्रीक वर्ड से ही डिराइव्ड किया गया है। किससे डिराइव किया गया है? ग्रीक वर्ड से। You for हो जाएगा true, U for true and karyote for nucleus, karyote for nucleus, karyote for nucleus. कोई भी है, अगर चलिए आप लोग एक मिनट सुन लीजिए हमारी बात को। ये जो बायोलॉजिकल टर्म है या जोलॉजिकल टर्म है या बॉटनिकल टर्म है, इसको आपको डेराइव्ड फॉर्म को क्लियर्ड होना चाहिए। जो भी बायोलॉजिकल टर्म है उसको आपको डिराइव्ड होना चाहिए। अगर आपको डिराइव्ड पता है तो आपका सारा कॉन्सेप्ट आपको क्लियर हो जाएगा। समझ में आ रहा है? तो चलिए देख लेते हैं। You for true, इसको आपको लिख लेना, राइट डाउन अपने कॉपी में अच्छे से कर लेना है। समझ में आया? जो भी पॉइंट हम यहाँ पे आपको बताते चलते हैं, एक्सप्लेन करते चलते हैं, उसको आपको राइट डाउन करके चलना है, ताकि आपका जो ये आगे टर्म मिले जो भी आपको टर्म मिलता है वो आपको बाद में कंफ्यूजन क्रिएट ना करें। चलिए देखते हैं। तो कैरियोट फॉर हो जाएगा न्यूक्लियस, मीन्स इसमें ट्रू न्यूक्लियस होता है। जो हमारे यूकैरियोट होते हैं मीन्स इसमें वेल डेवलप्ड न्यूक्लियर मेम्ब्रेन पाई जाती है, मीन्स इनका जो न्यूक्लियस होता है वो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन के अंदर होता है। तो चलिए अब आगे देखते हैं। यूकैरियोट जो होते हैं, eukaryotes are classified into two sub groups. Eukaryote को दो सब ग्रुप्स में बांटा गया है। वो वो दो सब ग्रुप्स हमारे क्या होंगे? वो दो सब ग्रुप्स हमारे हैं, वो दो सब ग्रुप्स हमारे हैं unicellular, multicellular. Means unicellular means हो जाएगा single single celled and multicellular for हो जाएगा मेनी सेल्ड स्ट्रक्चर। तो चलिए देखते हैं यूनिसेलुलर की अगर हम बात करेंगे तो यूनिसेलुलर जो होते हैं, यूनिसेलुलर हमारे क्या होते हैं? यूनिसेलुलर हमारे प्रोट यूनिसेलुलर हमारे प्रोटिस्टा होते हैं। क्या होते हैं? प्रोटिस्टा होते हैं। एग्जाम्पल अमीबा। प्रोटिस्टा में हमारे क्या आ जाएंगे? अमीबा आ जाएंगे। तो चलिए देखते हैं, ये जो यूनिसेलुलर होते हैं, यूनिसेलुलर हमारे प्रोटिस्टा होते हैं। प्रोटिस्टा का एग्जाम्पल है हमारा अमीबा। अब चलिए देखते हैं, आगे बढ़ते हैं। तो जब आगे हम बढ़ते हैं तो आगे हमें मिलता है, आगे हमें मिलता है मल्टी सेलुलर। क्या मिलता है? मल्टी सेलुलर। अब ये multicellular are categorize into two sub groups on the basis of cell wall. Cell wall के आधार पर मल्टी सेलुलर को दो भागों में बांटा गया है। किसके आधार पे दो भागों में बांटा गया है? On the basis of cell wall structure. Cell wall के स्ट्रक्चर के आधार पर मल्टी सेलुलर को दो भागों में बांटा गया। वो दो भाग हमारे क्या हो सकते हैं? विद सेल वॉल होंगे। क्या होंगे? With cell wall, with cell wall होंगे। क्या होंगे? With cell wall, with cell wall होंगे और विद आउट सेल वॉल। ये जो हमारे मल्टीसेलुलर हो, मल्टीसेलुलर को सेल वॉल के ही बेसिस पे दो भाग में बांटा गया है, विद सेल वॉल और विद आउट सेल वॉल। और ये जो विद सेल वॉल होते हैं, चलिए विद सेल वॉल को देख लेते हैं। विद, अगर हम विद सेल वॉल की बात करेंगे, किसकी बात करेंगे? विद सेल वॉल। तो with cell wall are are categorized categorize into two forms, that is non green plant and green plant. That is non green non green plant and green plant. तो नॉन ग्रीन प्लांट की अगर हम बात करेंगे तो इसमें जो होता है, कह रहा है कि do not perform photosynthesis. क्या कह रहा है इसमें? कह रहा है कि do not perform photosynthesis without chlorophyll, example fungi. इसमें क्या कह रहा है? कह रहा है कि कह रहा है कि कह रहा है कि हाँ इसमें फोटोसिंथेसिस परफॉर्म नहीं होती। क्यों नहीं परफॉर्म होती है? क्योंकि इसमें क्लोरोफिल नहीं पाई जाती। इसमें क्या नहीं पाई जाती है? क्लोरोफिल नहीं पाई जाती। क्या नहीं पाई जाती है? क्लोरोफिल। और ये क्लोरोफिल नहीं पाई जाएगी तो ये जाहिर सी बात है नॉन ग्रीन प्लांट ही कहलाएगा, जैसा कि अभी पहले मैंने बता दिया है। तो चलिए आगे देखते हैं। तो ये जो विदाउट क्लोरोफिल हमारे मतलब नॉन ग्रीन प्लांट है वो हमारे क्या हो जाएंगे? फंजाई हो जाएंगे। क्या हो जाएंगे? फंजाई। चलिए अब आगे देखते हैं। जो दूसरा हमारा फॉर्म है वो एबल टू परफॉर्म फोटोसिंथेसिस। ये क्या रखता है? ये मतलब अपने आप को मतलब ये, ये कैपेबल होता है। ये क्या होता है? ये सक्षम होता है फोटोसिंथेसिस कराने के लिए। क्या करने के लिए कैपेबल होता है? फोटोसिंथेसिस कराने के लिए। इसका एग्जाम्पल हो जाएगा हमारा प्लांटी। नहीं समझ में आया? चलिए एक बार फिर से देख लेते हैं। चलिए भी बाद में उसको दिखाएं, बताएंगे, समराइज बाद में करते हैं, अभी कॉन्सेप्ट चलने दीजिए जैसा फ्लो हो रहा है। चलिए आप आगे देखें। इतना समझ में आ गया आपको? अगर विदाउट सेल वॉल की अगर हम बात करेंगे तो विदाउट सेल वॉल हमारा एनिमलिया हो जाएगा। क्या हो जाएगा? एनिमलिया। अभी हम इसको डिटेल्ड, डिटेल्ड इसके ये जो हमारा ये सब जितने जो भी मतलब ये सब किंगडम है, जो किंगडम हमारे क्या है, fungi, Plantae, Animalia, Monera, Protista, इसको हम अभी डिटेल करने वाले हैं। जो आर एच विटकर ने, हेकल ने दिया था फाइव किंगडम ऑफ क्लासिफिकेशन, वो वेल एक्सेप्टेबल माना गया है। वो क्या माना गया है? वेल एक्सेप्टेबल माना गया है। और वो फाइव किंगडम को ही अभी, अभी आगे हमें डिटेल एक्सप्लेनेशन मोड पे रखना है उसको। तो चलिए इतना हो गया, आप लोग को समझ में भी आ गया होगा। अब आगे बढ़ते हैं। तो जब हम आगे बढ़ते हैं तो एनिमलिया आता है। क्या आता है? एनिमलिया। तो एनिमलिया, अ, किसके बारे में देखेंगे आप? एनिमलिया। एनिमलिया तो एनिमलिया जो होता है, एनिमलिया में भी categorize into two sub headlines, that is cellular level and tissue level. Animalia को दो भागों में बांटा गया है, किस आधार पर? सेलुलर, सेल स्ट्रक्चर के बेस पे। किस, किस, किस बेस पे बांटा गया है? सेल स्ट्रक्चर के बेस पे। वो सेल स्ट्रक्चर बेस हमारा क्या हो सकता है? सेलुलर लेवल होगा। क्या होगा? सेलुलर लेवल होगा। क्या होगा? सेलुलर लेवल होगा और टिश्यू लेवल होगा। क्या होगा? सेलुलर लेवल होगा और टिश्यू लेवल होगा। अगर हम सेलुलर लेवल की बात करेंगे तो सेलुलर लेवल में हमारे क्या आएंगे? पोरीफेरा आएंगे। क्या आएंगे? पोरीफेरा आएंगे। तो ये जो हमारा पोरीफेरा होते हैं वो, वो उसमें coelom, on the, on the basis of coelom structure, on the basis of coelom structure may be categorize into three forms, no coelom, false coelom and with coelom. ये हमारे क्या होंगे? या तो न्यू न्यू सीलोम होंगे, इसमें सीलोम नहीं पाया जाएगा, या फॉल्स सीलोम होंगे, या तो सीलोम इसमें होएगा ही नहीं, या तो झूठा सीलोम कहलाएगा, और या तो विद सीलोम, या तो ये स्ट्रक्चर विद सीलोम होगा, इसमें क्या होगा, विद सीलोम होगा, या तो इसमें कैविटी पाया जाएगा। तो चलिए देखते हैं, नो सीलोम जो होते हैं प्लेटी हेलमेंथिस, अगर हम सिलेंट्रेटा और प्लेटी हेलमेंथिस की बात करेंगे, फाइलम सिलेंट्रेटा और फाइलम प्लेटी हेलमेंथिस की बात करेंगे तो इसमें सीलोम नहीं पाया जाता है, एब्सेंस ऑफ सीलोम। तो ये पॉइंट आपको याद कर लेना है, नीट यूजी एग्जामिनेशन में ही ऐसे ही डायरेक्ट क्वेश्चन एनसीईआरटी हेडलाइन से NCERT line to line frame कर दिया जाता है। ये आपके नीट यूजी एग्जाम में आ सकता है कि मतलब which, which type of phylums are absence of coelom, यानी कि कौन सा हमारा फाइलम है जिसमें मतलब सीलोम नहीं पाया जाता। तो चार नंबर आपको इजी वे में मिल जाएगा, इजीली मैनर में। तो ये पॉइंट आपको याद होना चाहिए कि जो हमारा फाइलम सीलेंट्रेटा है और फाइलम प्लेटीहेलमिन्थीस है, इसमें सीलोम नहीं पाई जाती है। तो आगे हम बढ़ते हैं। अब जो सीलोम होता है हमारा, इसमें जो बताया गया फॉल्स सीलोम होता है, फॉल्स सीलोम हमारे नेमेटोड में पाए जाते हैं। किसमें पाए जाते हैं? फाइलम आस्केहेलमिन्थीस का जो हमारा मतलब फाइलम है आस्केहेलमिन्थीस, जिसको नेमेटोडा कहते हैं, उसमें फॉल्स सीलोम होते हैं। वो जितने भी ऑर्गेनिज्म हमारे पाए जाते हैं, चाहे वो एस्करिस हो चाहे उचरेरिया बेनक्रॉफ्टी हैं, वो हमारे जो भी ऑर्गेनिज्म है उचरेरिया बेनक्रॉफ्टी जो फाइलेरिया काज करता है, एलिफेंटियासिस हाथी पाँव, वो जो हमारा मतलब, अ, फाइलम नेमेटोड है या आस्केहेलमिन्थीस है, उसमें फॉल्स सीलोम होते हैं। फिर आगे हम बढ़ते हैं तो विद सीलोम होती है। क्या होती है? विद सीलोम। और ये जो विद सीलोम होती है, with coelom are also categorized into two forms, जिसमें सीलोम मीन्स कैविटी पाई जाती है। कैविटी जाहिर सी बात है, कैविटी जैसा कि अभी हमने, अ, एलिमेंट्री कैनाल को देखा था तो उसमें जो ट्रैक होती थी, ओपनिंग होती थी, कैनाल होती थी, वो माउथ से लेकर के एनस तक टर्मिनेट होती थी, वो हमारी कैविटी ही है एक प्रकार का है, वो हमारे एक प्रकार का सीलोम ही है। तो वो सीलोम, अ, विद सीलोम की अगर हम बात करेंगे, मीन्स ऐसे ऑर्गेनिज्म जिसमें सीलोम पाई जाती है। तो विद सीलोम के, अ, पैटर्न पे ही इनको दो भागों में बांटा गया है। वो, वो टू फॉर्म हमारे क्या हो सकते हैं, वो टू फॉर्म हमारे हैं, वो टू फॉर्म हमारे हैं at the time of embryo, at the time of, at the time of embryo, at the time of embryo cell to measure, cell to mesoderm annelid mollusca arthro, uh, uh, and arthropoda. क्या कह रहा है? कह रहा है कि embryo, at the time of embryo cell to measure, uh, mesoderm, भ्रूण के दौरान, at the time of embryo means भ्रूण के दौरान, मीन्स जब, अ, ऑर्गेनिज्म डेवलप हो रहा होता है, जब एम्ब्रियो डेवलप हो रहा होता है, उस दौरान सेल टू मीजोडर्म, उस दौरान एम्ब्रियो से लेकर के मीजोडर्म तक इसमें ट्रूसीलोम पाई जाती है। जैसे कि एग्जाम्पल हमारे क्या हो गया, एग्जाम्पल हमारा हो गया एनेलिड हो गया, क्या हो गया, एनेलिड हो गए, और मोलस्क हो गया और आर्थ्रोपोडा हो गया। क्या हो गया? आर्थ्रोपोडा। यानी कि हमारे जो फाइलम एनिलिड है, फाइलम मोलस्क है और फाइलम आर्थ्रोपोड है, ये एम्ब्रियो, एम्ब्रियो डेवलपमेंट के दौरान जब मीजोडर्म बन रहा होता है, जब मीजोडर्मिक सेल बन रहा होता है तो इसमें सीलोम पाई जाती है। वो, वो हमारे फाइलम कौन कौन से होंगे? Phylum annelid, phylum mollusc and phylum arthropod. आगे बढ़ते हैं तो आगे जब हम बढ़ते हैं तो दूसरा जो हमारा हेडलाइन है वो दूसरा हेडलाइन है हमारा डेवलपमेंट ऑफ सीलोम। सीलोम का डेवलपमेंट होना, सीलोम का विकसित होना, सीलोम का क्या होना? विकसित होना, डेवलप होना। तो सीलोम का विकसित होना are also categorize into two forms, means होता है the development of coelom, means coelom का डेवलपमेंट होना वो दो भागों में बांटा गया उनको, विदआउट नोटोकॉर्ड, वो किस भागों में बांटा गया है? विदआउट नोटोकॉर्ड और विद नोटोकॉर्ड, विदाउट नोटोकॉर्ड और विद नोटोकॉर्ड, विदाउट नोटोकॉर्ड और विद नोटोकॉर्ड। तो विदाउट नोटोकॉर्ड की अगर हम बात करेंगे तो फाइलम एकाइनोडर्मेटा, फाइलम एकाइनोडर्मेटा, जो हमारे फाइलम एकाइनोडर्मेटा हैं, जो हमारे क्या है फाइलम एकाइनोडर्मेटा हैं, वो उसमें नोटोकॉर्ड नहीं पाई जाती, मीन्स उसमें वर्टिब्रल, वर्टिब्रल कॉलम नहीं पाई जाती है। तो ये, ये हो गया। और दूसरा हमारा है विद नोटोकॉर्ड, मीन्स ऐसे ऑर्गेनिज्म जिसमें नोटोकॉर्ड पाई जाती है वो हमारे क्या हो जाएंगे? कॉर्डेटा हो जाएंगे। क्या हो जाएंगे? कॉर्डेटा। जो भी मतलब ऑर्गेनिज्म है जिसमें well developed, uh, vertebral column, uh, presence होती है वो सब कॉर्डेट ही कहलाते हैं। जैसा कि हमने, अ, स्टार्टिंग में ही, स्टार्टिंग सेशन में ही इसको आपको क्लियर करा दिया था। तो अगर हम कॉर्डेटा की बात करेंगे तो Chordata are classified into four, four, uh, four, uh, four sub groups, that is Pisces, that is Pisces, that is amphibians, that is Aves, that is Mammalia. आ रहा है समझ में? अगर हम कॉर्डेटा की बात करेंगे तो ये पाइसेस, अ, पाइसेस, अ, इसमें सब ग्रुप्स क्या आएगी? पाइसेस आएगी, एम्फीबिया आएगी, एव्स आएंगी, मैमेलिया आएंगे। अभी इसके बारे में हम बहुत डिटेल्ड, बहुत अच्छे से इसको एक्सप्लेनेशन करते हैं, बहुत अच्छे से पढ़ते हैं इसके बारे में। फिर आगे जब हम बढ़ते हैं तो आगे हम बढ़ते हैं तो फाइव किंगडम ऑफ क्लासिफिकेशन देखते हैं।